रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट खबरे सबसे पहले रेस्टीन में हुई ये मज़ेदार गलतियां आपने देखी क्या बॉलेवुड के सुल्तान यानी सल्मान खान की रेस्टीन का इंतजार उनके फैंस को काफी लंबे समय से था अब यह इंतजार खत्म हो चुका है फिल्म आज से ही सभी सिनेमा घर में रिलीज हो चुकी है इस साथ सांज आ करने जा रहे हैं आईए जानते हैं इन गलतियों के बारे में पहली गलती फिल्म के एक सीन में शमशेर यानी अनिल कपूर एक हेली काप्टर से उतरते नजर आते हैं और उनके साथ एक बॉडी गर्द भी नजर आता है लेकिन ये क्या जैसे ही कैमरा अंगेल ग्योड गाएब हो जाता है है नग जब दूसरी गलती फिल्म के एक सीन में साकिब सलीम यानी सूरज एक कर में बैठे बैठे अपनी अगल बगल की कारों पर गोलियां चलाते नजर आते हैं लेकिन अगले ही सीन में एक तार सूरज की कार के सामने हवा में उच्छलती नज आ सकता है तीसरी गलती फिल्म के एक सीन में सनजना यानि डेजी शाह चाकू के साथ अपनी ड्रेस फाढ़ने की कोशिश करती है लेकिन अगर कैमरा जूम करके देखे तो उनकी ड्रेस पहले से ही फटी होती है न मजेदार चोथी गलती फिल्म के अगले ही सीन में सनजना एक इनसान को किक मरती है और वो उचल कर सामने लगे शीशे पर टकराता है और शीशा चकना चूर हो जाता है इस सीन में मजेदार बात यह है कि शीशा तो उस इनसान से टकराने से पहले ही तूटा हुआ होता है पांच भी गलती फिल्म के एक सीन में सिकंदर यानि सल्मान खान दो रॉकेट लांचर छोड़ते हैं और दो कारों को निशाना बनाने के लिए जबकि दूसरी तरफ से सिर्फ एक कार ही नजर आ रही होती है जब कैमरा उपर से वियू करता है तो सामने से दो कार नहीं बलकि दो जीप आ रही होती है छटी गलती फिल्म के एक सीन में दो बाइकर्स एक कार का पीछा करते नजर आते हैं लेकिन अगले ही सीन में उस कार से सिर्फ एक की बाइक टकराती है पता नहीं ये दूसरी बाइक कहां गायब हो गई साथवी गलती फिल्म के अगले सीन में दो बाइक और एक कार सिकंदर यानि सल्मान खान का पीछा कर रही होती है तब ही उनके रास्ते में एक पेड़ गिरा नजर आता है कमाल की बात यह है कि बाइक और कार उस पेड़ से टकराने से पहले ही हवा में उच्छल जाती है